नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद साथियों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं यूजीसी अड्डा के इस महामंच पे। आज यूजीसी पे मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं संपूर्ण दिल्ली सल्तनत के एमसीक्यू, और सारे एमसीक्यू वो होंगे जो कहीं ना कहीं आपको ढंग से पढ़ाया गया है। थोड़ी सी समझ आप लोग को बढ़ाना है। ये रिवीजन सेशन है आप सभी के लिए कि कितने कैंडिडेट्स हैं जो सही से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पा रहे हैं सल्तनत से। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, इस बार जून अटेम्प्ट में, जून यूजीसी के जो एग्जाम हुए हैं उसमें बहुत सारे क्वेश्चन सल्तनत पीरियड से रहा है, और आप लोगों को बहुत अच्छे से सल्तनत पीरियड जो है आप सभी के एप्लीकेशंस पे भी बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट भी किया गया है। तो जो कैंडिडेट्स नए हैं उन सभी से सविनय निवेदन है कि जल्द से जल्द क्लास में मौजूद हो जाएं और कोशिश ये करें कि मैक्स टू मैक्स क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें और ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब करते चलें। सभी के सभी साथी लोग एक बार सभी लोग जल्द से जल्द क्लास में मौजूद हो जाएं। स्टार्ट करते हैं आज की सेशन। आज का सेशन वाकई में आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। सभी लोग जल्द से जल्द क्लास में मौजूद हो जाएं। देखते हैं कि क्या-क्या चीजें आज हम सीख सकते हैं, क्या-क्या चीजें जान सकते हैं। This will be the very helpful for us guys. सभी लोग रेडी हैं क्लास? सभी लोग रेडी? स्टार्ट किया जाए क्लास। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ हम लोग देखते हैं। जितने कैंडिडेट्स नए हैं उनसे सविनय निवेदन है कि एक बार क्लास को शेयर कर लीजिए अपने अपने सोशल मीडिया पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज्यादा से ज्यादा लाइक करते चलें क्लास को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये आपके स्क्रीन पे ध्यान दीजिएगा, which will be the correct answer. ध्यान से, निम्नलिखित में से कौन बलबन के काल का विवरण देता है? बलबन के काल का विवरण देता है तहकीकात हिंद, शाहनामा, तारीख फिरोज शाही या नन ऑफ द एबव। कौन सी किताब में बताया जाता है बलबन के पीरियड के बारे में, बलबन के काल के बारे में? ये क्वेश्चन आप सभी से, एक बार सभी साथी लोग जितने लोग क्लास में मौजूद हैं एक बार क्लास को अपने अपने सोशल मीडिया पे भी शेयर करते चलिए और देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चंस हैं हमारे लिए। तहकीकात हिंद, शाहनामा एंड तारीख फिरोज शाही। देखो तहकीकात हिंद जिसे किताबुल हिंद के नाम से भी जानते हैं, किसने लिखा है? अल बरूनी के द्वारा लिखा गया। अल बिरूनी या अल बरूनी भी कर सकते हैं, इनका मतलब वैसे उस्ताद होता है। शाहनामा आप सभी जानते हैं किसके द्वारा? फिरदौसी के द्वारा लिखी गई है। और दूसरा किताब that is called the Tarikh Firoz Shahi will be the correct answer. It was written by Maulvi Ziauddin Barani या शम्से सिराज अफीफ के द्वारा इस किताब को लिखा गया है। तो C will be the correct answer. आपका सी वाले सभी लोग करेक्ट है। आ गया ना गलती करने का बम्बार शुरू, वाह। अरे बी कहां से आएगा? ये सभी दोनों तो ऑलरेडी मर चुके हैं और बलबन के पीरियड की बात कर रहे हैं। महमूद गजनवी के ये दरबारी हैं, दोनों दोनों दरबारी हैं। तो क्या आंसर हो जाएगा? C will be the correct answer. बिल्कुल सही है, सी वाले सभी लोग करेक्ट हैं। क्लियर है?
चलिए एक बार क्लास को लाइक शेयर करते चलें। नमस्ते एवरीवन, बहुत डिले होके आते हो आप सभी लोग, टाइम पे रहा करो, ज्यादा से ज्यादा चीजें सीखने को मिलेगा। Next question, question number two. Question number two कहता है कि इन हुज रेन या reign did the Mongol menace make its first appearance on the north west frontier of India. Bharat की उत्तर पश्चिमी सीमा पर मंगोलों के आतंक पहली बार किसके शासनकाल में प्रकट हुआ था? Iltutmish, Balban, Alauddin Khilji, Ibrahim Lodi. Which will be the correct answer? Which will be the correct answer? Easy question है ना ये, तरीका सिर्फ बदला है क्वेश्चन पूछने का, लेकिन क्वेश्चन वही है जो मैंने पढ़ाया है आप लोग को, पहले भी पढ़ा चुका हूं। Which will be the correct answer? ध्यान से देखते चलेंगे कि क्या आंसर हो जाएगा साथियों। Which will be the correct answer? 1221 के समय में याद है आपको, मंगबर्नी को ढूंढते ढूंढते पहुंच जाते हैं यहां पे। वो कौन है? That is called the Temujin. Temujin means Temujin, Temujin means Genghis, Genghis Khan है ना, याद आया, Genghis Khan. Right answer will be the Iltutmish के समय में। फिर गलती यार, शालू प्रजापति क्यों गलती कर रहे हो बार बार? टू का बी क्यों होगा? कह रहा है कि मैक्सिमम अटैक ना मंगोलों के, मंगोलों का बलबन के समय में हुआ। ये पूछ रहा है कि फर्स्ट अपीयरेंस क्या है, फर्स्ट अपीयरेंस पूछा है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना ज्यादा जरूरी मुझे लगता है कि ध्यान से पढ़ते चलें। Question number next, the first sultan to cross the Narmada and move to the south was. Narmada पार कर दक्षिण की ओर जाने वाला पहला सुल्तान कौन है? ये इजीएस्ट क्वेश्चन है, सभी साथी लोग ध्यान से आंसर्स करते चलेंगे, सभी के सभी लोग, फास्ट एवरीबॉडी, थोड़ा सा क्लास को शेयर करते चलें और एक एक आंसर्स करते चलिएगा सभी लोग। Which is the correct answer? अभी कुछ क्वेश्चंस इजी आ रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस थोड़ा सा मतलब मीडियोकर वाला होगा, मीडियम, और थोड़ा सा टफ भी होंगे क्वेश्चंस। तो तीनों लेवल में मैंने क्वेश्चंस रखे हैं। आज क्वेश्चंस की संख्या थोड़ा ज्यादा है, आप लोग स्पीड बढ़ाएंगे तो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। सभी साथी लोग एक बार स्पीड बढ़ाएं। Right answer will be the Alauddin Khilji. चलिए बहुत सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी की प्रशासन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? About administration of Alauddin Khilji. उन्होंने सभी वस्तुओं और वस्तुओं की कीमतों को विनियमित करने वाले आदेश जारी किए, उन्होंने नए नोट जारी किए, उन्होंने नशीले पेय पदार्थों का सेवन करने से मना किया, या उन्होंने सभी अनाज को दिल्ली के शाही अन्न भंडार में संग्रहित करने की मांग की। Which will be the correct answer? कह रहा है कि नोट ट्रू। अच्छा, नोट ट्रू, प्रशासन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है, ये पूछा है। चलिए बहुत सुंदर, सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे, देखते हैं कितने लोग हैं स्टूडेंट्स जो सही आंसर्स कर रहे हैं। एक बार सभी लोग फास्ट क्लास को शेयर कर दें अपने अपने सोशल मीडिया पे। सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करते चलेंगे, which will be the correct answer. अगर मैं इस क्वेश्चंस की तरफ चलूं कि he issued edict regulating the क्या है prices of all articles and goods, ये करेक्ट है। उन्होंने नए नोट जारी किए हैं, ऐसा तो कुछ मैंने पढ़ाया था क्या? नहीं पढ़ाया था। उन्होंने नशीली पेय पदार्थ के सेवन पर बैन लगाया था और अनाज के लिए दिल्ली शाही अन्न भंडार संग्रहित करने की मांग की। इसका मतलब ये कि एकजुट करने की मांग की, ये ये भी ऑलमोस्ट सही है। इसमें जो नहीं होगा सही that will be the only two. It means कि आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. कितने लोग हैं भाई डी वाले, कितने लोग हैं? फास्ट कमेंट करते चलेंगे। डी वाले कितने लोग हैं? चलिए बहुत सुंदर, एक बार क्लास सभी लोग शेयर कर दीजिए अपने अपने सोशल मीडिया पे, ज्यादा से ज्यादा क्लास को लाइक शेयर करते चलें सभी के सभी। ये क्लास आप ही सभी के लिए है और ये आप ही का क्लास है। डी वाले सभी लोग करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने खुद को उलेमा के नियंत्रण से मुक्त कराने का सफल प्रयास किया? अब एवरीबॉडी नोज कि उन्होंने कहा कि no noble could interfere in the matter of sultan without sultan permission, बिना मेरे इजाजत के कोई नियम कानून नहीं बनाएगा, मेरे बिना इजाजत के कोई विवाह भी नहीं करेगा। और इंटर जो कहा जाता है ना, इंटर कास्ट या आपके जो नोबल्स नोबल्स के बीच में ही शादी संपन्न होने की, वैसे कॉन्सेप्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। वो व्यक्ति कौन है? फास्ट कमेंट करते चलेंगे। That is the Alauddin Khilji. C is correct answer. सुंदर, सभी लोग सी इज करेक्ट आंसर। एक बार क्लास को ध्यान से देखते चलेंगे। Next question, according to Barni, Ziauddin Barni या Maulvi Barni, the token currency ruined the country and the every house become a private mint. What factor goes against this statement? बड़ा सुंदर है कि बर्नी के अनुसार सभी घरों में मिंट बोले तो आप टकसाल बन गए थे। क्या बन गए थे? निजी टकसाल बन गया था। कौन सा कारक इस कथन के विरुद्ध जाता है? ठीक है, सभी इतने समृद्ध नहीं थे कि सिक्के ढालने के लिए बड़ी मात्रा में कांस खरीद सके। केवल कुछ श्रेणियां लोगों को ही खनन की अनुमति थी। ढलाई के लिए धातु आसानी से उपलब्ध थी या धातु की अनुपलब्धता। Which is the correct answer? How many of you? Sir साफ साफ सर साफ नहीं दिखाई दे रहा। रूपल आप एक काम कीजिए, अपने आंख को थोड़ा सा साफ कीजिए, आंख से आंख पे पानी मारी में भी सही हो जाएगा, सबको क्लियरली दिख रहा होगा इस क्वेश्चन। बाकी लोग भी कमेंट करके बता सकते भाई दिख रहा है सबको, सबको दिख रहा है क्लियरली, सभी को दिख रहा है क्लियरली?
सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे। According to Barney, the token currency ruined the country and the every house become a private mint. What factor goes against this statement? तो इसका आंसर हो जाएगा all were not prosperous enough to buy sizable quantity of bronze to mint the coins. याद रखिएगा, खास तौर से चमड़े की कॉइन्स जो है ढालने की परंपरा इस समय आ गया था। चमड़े की कॉइन्स जो है लोगों ने डालना शुरू कर दिया था, जिसे जीतल के नाम से जानते थे। A will be the correct answer. A वाले सभी लोग करेक्ट है, C is not correct answer. Seven number, what were the importance Alauddin Khilji की अनाज नीति की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या थी? What were the important features of the Alauddin Khilji grain policy? Grain policy की अगर बात करता है तो no competition in grain was allowed, ऐसा नहीं था। Feature is important. No officers, no officers, competition in grains, market बनाया। आप, आप ये वाला करेक्ट कर सकते हो, this will be the correct. No officer was given a free hand in the procurement and distribution, ये भी correct. He maintained the strict balance between the supply and demands, बिल्कुल सही है। All will be the correct answer. उपरोक्त में से सभी करेक्ट हो जाएगा आंसर। डी वाला सभी लोग करेक्ट है भाई, D is correct answer. Clear है सब लोग? क्लियर? आगे चलते हैं। अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, सिकंदर लोदी, ये चार पे फोकस करके चलोगे सल्तनत क्लियर हो जाएगा। सल्तनत के मैक्सिमम क्वेश्चन इन चार सुल्तान से आज तक पूछे गए हैं, maximum question. Next, what was the land which was directly administered by the central government? ये ऑलरेडी मैंने बताया था, केंद्र सरकार द्वारा प्रशासित होती थी, क्या कहलाती? डायरेक्ट सुल्तान उस जमीन पे, सुल्तान उस लैंड पे डायरेक्टली हुकूमत करेगा उस लैंड पे। बताइए उसे किस नाम से जानते थे? खलीशा, इक्ता, इनाम या वली? सभी स्टूडेंट लोग इस क्वेश्चन का आंसर करेगा, एक भी स्टूडेंट से गलती नहीं होनी चाहिए। और वही स्टूडेंट से गलती होगा जो पेड बैच में नहीं है, इसकी मैं गारंटी ले रहा हूं। सभी लोग फास्ट आंसर्स करते चलेंगे। Which is the correct answer? Which will be the correct answer? Right answer is called the Khalisa. A is correct answer. ये ऑलरेडी मैंने बता रखा है ना, जमीन के अलग अलग जो है वैरायटीज, सभी जमीन के इक्ता पे कौन है, इनाम पे कौन है, वली पे कौन है, सब चीज के बारे में मैंने बताया। Khalisa will be the correct answer. Next question, this is the easiest question of today class. सल्तनत काल में सामान्यतः किसान को अपनी उपज का कितना हिस्सा छोड़ना पड़ता था, कितना हिस्सा टैक्स देना पड़ता था सल्तनत पीरियड में ऑन एन एवरेज, ये बताइए। फास्ट कमेंट करते चलेंगे।
सभी लोग एक एक क्वेश्चंस का आंसर करते चलें, सभी के सभी students. Which is the correct answer? Which is the correct answer? Which will be the correct answer? Right answer will be the, okay, अभी तक बलवंत तक है, बढ़िया, बहुत सुंदर। Which is the correct answer? Right answer will be the one by three will be the correct answer. A वाले करेक्ट आंसर है। एवरीबॉडी नोज कि इतना एक बटा तीन जो टैक्सेस की बात की गई है ये ऑन एन एवरेज है, ठीक है, सी नहीं होगा बच्चा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, खूत, मुकद्दम और चौधरी ने किसानों और राज्य की कीमत पर खुद को समृद्ध किया, इसे रोकने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया? सुंदर क्वेश्चन है, दिस इज द वेरी सुंदर क्वेश्चन। खूत, मुकद्दम या चौधरी ग्रामीण लेवल पे है, enrich themselves at the cost of the peasants and state. What did the Alauddin Khilji do to check this? He abolished all the privilege of the hereditary village officials. He insisted, ध्यान से देखेंगे, he insisted that they pay taxes to the state like other peasants. He fixed a levy on the cattle that was the applicable to the rich and poor. The Sultan abolished their khuti, that is called the collection charges. Which will be the correct answer? एक बार ध्यान से स्टडी करो हिंदी में भी क्या आंसर हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है ना क्लास में बहुत डिले होकर आ रहे हैं। It's a humble request guys, एक बार क्लास को सभी साथी लोग क्लास को शेयर करते चलेंगे, सभी के सभी लोग थोड़ा सा क्लास को शेयर करते चलें आप सभी लोग। Which is the correct answer? सबसे पहली बात कि इस तरह की चीजों को या इस तरह की एक्टिविटीज को रोकने के लिए डायरेक्टली सुल्तान ने उनकी खुती अर्थात वसूली शुल्क समाप्त कर दी। बोला न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। आप लोग क्या करते हैं, टैक्सेस ज्यादा से ज्यादा वसूलते हैं और शोषित कौन होता है, ग्रामीण स्तर के लोग। तो चौधरी, मुकद्दम और खूत जैसे लोगों की कहीं ना कहीं एक वंशानुगत चल रही परंपरा को खत्म करने का काम किया इन्होंने। D will be the correct answer. देखो ध्यान से, What was the main medium of the exchange during the Sultanate period? सल्तनत काल में विनिमय का मुख्य माध्यम क्या था? विलोन, चांदी और तांबे का मिश्रण, तांबा, सोना और चांदी। Which is the correct answer? थोड़ा सा फास्ट सभी लोग कमेंट करते चलेंगे, सभी के सभी लोग। Which will be the correct answer? आज टाइम पे फिर मुझे बहुत कम स्टूडेंट दिख रहे हैं, टाइम पे कम स्टूडेंट आज मुझे क्लास में दिखे हैं। Which is the correct answer साथियों? थोड़ा सा सभी लोग अपने अपने सोशल मीडिया पे क्लास को शेयर करते चलें। Which is the correct answer? Composite of silver. देखो एक क्वेश्चन सॉल्व करने का एक तरीका भी है।
अगर बोलना होता तो ये डायरेक्टली सिल्वर एंड गोल्ड लिख के यहाँ पे छोड़ देता, कॉपर गोल्ड सिल्वर ऐसे करता। ये बिलोन वर्ड देने का मतलब है composite of silver and copper की बात कर रहा है कि ये दोनों में ये वर्ड ऐसा देता ही नहीं और उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश ही नहीं करता। ऐसे में अमूमन A will be the correct answer, A वाले सभी लोग correct answer. Next question, question है कि इल्तुतमिश को महान धनवान बताया गया है, इस प्रसिद्धि को प्राप्त करने के लिए उन्होंने क्या उपाय किए थे? उन्होंने एक चांदी का टका स्थापित किया, उन्होंने बिलोन जीतल को ड्रिड्स आधार पर रखा, उसने टका पर टकसाल शहर का नाम रख दिया, या उसने सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की प्रतिमा अंकित करने का अनुमति दी। Which will be the correct answer? Measures to achieve the fame, which will be the correct answer? इनको फेम क्यों मिला, बेसिकली क्यों इनको फेम ज्यादा से ज्यादा मिलता है? तो याद रखिएगा इल्तुतमिश पहले ऐसे शासक है या सुल्तान है जिन्होंने पहली बार अरबी सिक्के चलाने का क्रेडिट जाता है, जिसे आप जीतल कहते हैं एंड टका कहते हैं। This is the question which will be the correct answer. A is correct answer. ठीक है, आपका A will be the correct answer. ये एस्टेब्लिश सिल्वर टका, टका सिल्वर पे ही आपने एक आप क्वेश्चन का आंसर बता सकते हो। इस पे उस जमाने के खलीफा का नाम छपता था, इस पे खलीफा का, उस खलीफा का नाम क्या था? फास्ट कमेंट करके आप लोग बताएंगे खलीफा का नाम क्या था। एवरीबॉडी एक बार सभी लोग खलीफा के नाम कमेंट करके बताना जरा, खलीफा का नाम क्या था, सभी के सभी लोग। Which is the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं आप सभी को, अल मुंतसिर के रूप में आप सभी जानते हैं। एक बार सभी लोग क्लास को लाइक करते चलेंगे, शेयर करते चलें सोशल मीडिया पे। नेक्स्ट है, according to Burney there was a shortage of gold. बहुत सुंदर क्वेश्चन है, this is the very easy question and very important question for upcoming examinations. Burney के अनुसार तेरहवीं शताब्दी में सोने और चांदी की कमी थी। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में किस कारण कारक ने स्थिति में सुधार किया था? इस काल में गुर्जर प्रतिहारों द्वारा प्रचलित सिक्के मिले। हिंदू शासकों के सिक्कों को औपचारिक रूप से दिल्ली टकसाल में स्वीकार किया जाता था और फिर नए सिक्के में बदल दिए जाते थे। ए और बी दोनों या इनमें से कोई भी नहीं। Which is the correct answer? Which will be the correct answer? तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का अगर मैं आंसर पे चलूं, Gurjara Pratiharas were the during this period coins circulated? No. The coins of Hindu rulers were formally accepted in the Delhi mint and converted into the new coins. B will be the correct answer. B will be the correct answer. B वाले सभी लोग करेक्ट आंसर है।
बहुत सुंदर बच्चे, सभी लोगों को याद है। और अच्छी बात यह है कि आप लोग पढ़ाई लिखाई कर रहे हो। रिजल्ट की इस बार चांसेस मुझे ऐसा लगता है कि पूरे यूट्यूब चैनल पे चाहे कोई कितनों भी स्टूडेंट पढ़ा रहा होता है या पढ़ा रहा होगा, सबसे ज़्यादा रिजल्ट हम बनाएंगे इस बार, ये मैं आह्वान कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे खुद पे और अपने स्टूडेंट्स पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट हो गया है। इस बार जिस तरह से मैं पढ़ा रहा हूँ, चाहे वो यूट्यूब पे मेहनत कर रहा हूँ, चाहे एप्लीकेशंस पे मेहनत कर रहा हूँ, वो दिख रहा है कि बच्चे भी मेहनत पूरे जद्दोजहद में कर रहे हैं। सर डू और डाई जैसी सिचुएशन हो गई है, चाहे जैसी भी परिस्थिति हो, इस बार net jrf निकालना है एनी how, और ये अच्छी बात है और होगा। जिद के आगे तो कोई भी चीज़ जो है अपना सर खम कर लेता है, सर झुका लेता है। जिद्दी बनना जरूरी है अपने कामयाबी के लिए, याद रखना। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने 1442 से 43 में मांडू में एक अस्पताल बनवाया और आदेश दिया कि दवाएं वही खरीदी जाएगी जो इस्लामी और ब्राह्मणवादी दोनों चिकित्सक द्वारा निर्धारित की गई हो? बड़ा सुंदर क्वेश्चन है। मांडू की बात कर रहा है, ये वाला पोर्शन अभी हमने पढ़ाया नहीं, रीजनल सुल्तान नहीं पढ़ाया, फिर भी आप लोग आंसर्स कर सकते हो कि were prescribed by both Islamic and Brahmanical physician. Sultan Firoz Shah Tughlaq, Sultan Mahmud Khilji, Sultan Nasiruddin या सुल्तान बख्तियार खिलजी। बहुत सुंदर क्वेश्चन है, which will be the correct answer. एक दो क्वेश्चंस जो है ऐसे आपको मिलेंगे एक्स्ट्रा जो है नियरेस्ट जो है सुल्तानों के बारे में, जो दिल्ली से एसोसिएटेड सुल्तान है, छोटे छोटे मांडू वगैरह जैसे जगह पे, ऐसे इसका right answer will be the Mahmud Khilji will be the correct answer. B is correct answer. B वाले सभी स्टूडेंट्स करेक्ट हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number next, Niamatullah writes, Niamatullah लिखते हैं कि सुल्तान फिर उस स्थान को देखने के लिए नाव पर सवार हुआ। देखो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो पढ़ाई के साथ साथ जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तो चीजें याद नहीं होंगी, ठीक है। कह रहा है क्या, नियामतुल्लाह लिखते हैं या निमातुल्लाह लिखते हैं कि सुल्तान फिर उस स्थान को देखने के लिए नाव पर सवार हुआ, रास्ते में आनंद लेते और शिकार करते हुए उस स्थान पर पहुंचा और उसे बहुत पसंद आया। बस्ती के उद्देश्य से इस क्षेत्र का उन्नयन, सुल्तान ने कहा कि शहर का नाम आगरा होगा, सुल्तान को पहचाने। बहुत इजी क्वेश्चन हो गया ना, this is a very easy question. ये अगर ये वाला लाइन नहीं होता, उद्देश्य से सुल्तान ने कहा कि इस शहर का नाम आगरा होगा और वो सुल्तान का नाम पहचाने, और वो जिस नदी पर बैठ के घूम रहा है वो नदी सभी जान रहे हैं कि यमुना है, है ना। इजी हो गया ना question. Which is the correct answer? That is the Sikandar Lodi. That will be the Sikandar Lodi who founded Agra city. Clear है सब लोग? हाँ सर, ये अब मजा आ रहा है कि क्योंकि सर ये इजी क्वेश्चन मुझे लगने लगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे। Which of the following contemporary historian has given the account of the horses as the chief instruments of the war and his condemnations of the feudal levies, okay, reveals the strength of the Turkish and the weakness of the Indian armies from the purely military points of view. कह रहा है हिंदी में देखो कि निम्नलिखित में से किस समकालीन इतिहासकार ने घोड़े को युद्ध का मुख्य साधन बताया और सामंती करों की उसकी निंदा से विशुद्ध सैन्य दृष्टिकोण से तुर्की की ताकत और भारतीय सेनाओं की कमजोरी का पता चलता है। हसन निजामी, मिनहाजुस सिराज, बर्नी और फखरे मुदब्बिर, इन सब के बारे में मैंने आप लोग को पढ़ाया हुआ, सब स्कॉलर की किताबों के बारे में भी आप लोग जान रहे होंगे। Which will be the correct answer? किसने ऐसी बात की, घोड़े को युद्ध का मुख्य साधन बताया और सामंती करों की उसकी निंदा से विशुद्ध सैन्य दृष्टिकोण से तुर्की की ताकत और भारतीय सेना की कमजोरी का पता चलता है। तो याद रखिएगा this is the very important, ये मिनहाजुस सिराज के स्टेटमेंट से पता चलता है। मिनहाजुस सिराज के देखो कुछ चीजें क्या है ना कि पढ़ाते समय कुछ चीजें ऐसी होती है कि जब तक आप किताब मतलब क्वेश्चन से प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक उसे को रिलेट नहीं कर पाओगे। ये मिनहाजुस सिराज की स्टेटमेंट है बच्चे। This is the B, B वाले एक दो क्वेश्चन आज देखता हूं मैं कि आप लोग का स्कोर कितना अधिक से अधिक रह पा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इक्तय ममालिक, इक्तय इस्तियाक, इतलक और मुक्तिस वालिस। I wish कि सब लोग आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, सभी के सभी स्टूडेंट। ये सारे के सारे वर्ड्स मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं, देखो ध्यान से, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है आज का, कुछ भी कहो। इक्तय तम, तमालिक, तमलिक, इक्तय इस्तिहाक, इस्तगलक लिख दिया, इस्तलाक और वालिस। आप हिंदी नहीं इंग्लिश में ही देखो, which is the correct answer. सभी लोग फास्ट आंसर्स करते चलेंगे, एवरीबॉडी थोड़ा सा फास्ट आंसर्स करते चलें सभी के सभी, सभी लोग फास्ट आंसर करते चलेंगे। थोड़ा सा क्लासवा को शेयर कर दो अपने अपने सोशल मीडिया पे बबुआ। Which is the correct answer? चलिए मैं देखता हूं कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। इक्तय तमलिक, तमलिक, इक्ता converted into the land, cultivated land followed और माइंस, ए का फोर। इस्तिगल, इस्तिगल मीन्स इक्ता रिलेटेड टू स्टिपेंड्स, ठीक है, स्टिपेंड्स। इतलक, इतलक का मतलब होता है बेसिकली इक्ता असाइंड ऑर्डर, इतलक। और वलीज होल्डर, वलीज मतलब गवर्नर, तो होल्डर ऑफ इक्ता असाइनमेंट्स। डी का वन कहाँ पे है भाई? डी का वन यहाँ पे, आपका A will be the correct answer. जिन लोगों ने याद नहीं है किसी के पास, किसी को अगर याद नहीं है जरा भी, तो आप ऐसा करें कि इस क्वेश्चन को जरूर आप मार्क कर लें, इसके मीनिंग आप एक बार फिर से याद करने की कोशिश करें, इसका हिंदी अनुवादित भी देख लो। इक्ताए तमलिक, इक्ताए इस्तगल, इतलाक और मुक्ति, इसका आंसर आप ए मार के चले, इसका हिंदी अनुवादित ये है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह को देखो ध्यान से कि निम्नलिखित में से कौन सा तुर्काने चहलगानी का हिस्सा नहीं था, तुर्काने चहलगानी का मेंबर नहीं था, ये पूछ रहा है। Who was not the member of Turkane Chahalgani, ये क्वेश्चन पूछा गया। नोट, बहाउद्दीन तुगरिल, कुतलुक खान, इमादुद्दीन रेहान, बलबन। पहली बात कि बलबन था इसका हिस्सा, ये आप सभी को पता है। अब बताइए बहाउद्दीन तुगरिल, कुतलुक खान और इमादुद्दीन रेहान, जो क्वेश्चन किताब में मेंशन नहीं है उसको क्वेश्चन के हिसाब से मैं कोशिश कर रहा हूं कि चीजें समझा दूं, एक बेहतरीन आपका क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। सभी लोग fast, everybody is right here. Imaduddin Rehan will be the correct answer. He was not the member of Turkane Chahalgani which was founded by Iltutmish. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19। I and none other, what are you that I am not, and what have you been that I have not been. The above statement <laughs> was claimed by which of the following sultan? मैं और कोई नहीं, तुम क्या हो जो मैं नहीं हूं, और तुम क्या हो जो मैं नहीं हूं। उपरोक्त कथन का दावा निम्नलिखित में से किस सुल्तान द्वारा किया गया है? Turkane Chahalgani, Ruknuddin Firoz, Sultan Razia and Alam Shah. Which will be the correct answer? थोड़ा सा क्लास को शेयर करते चलो भैया लोग, सभी लोग। These are the some important question related to your exams. सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे। मैं और कोई नहीं, मैं और कोई नहीं, तुम क्या हो जो मैं नहीं हूं। ऐसी स्टेटमेंट तुर्काने चहलगानियों के लिए स्टेटमेंट आता है।
कि तुम क्या हो जो मैं नहीं हूं, उपरोक्त कथन का दावा निम्नलिखित में से किस क्वेश्चन में ना आंसर एक्चुअली छुपा हुआ था कि फॉलोइंग ग्रुप्स और सुल्तान। ग्रुप्स अगर कह देता नहीं होता ना तो आंसर कभी भी यहाँ पे आपका नजर नहीं जाता। अगर यहाँ पे नजर जा रहा है तुर्काने चहलगानी पे, मीन्स कि वो ग्रुप्स कह रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गलत सुमेलित है? अल बरूनी तहकीकात हिंद, फिरदौसी शाहनामा, उतबी तारीख फिरोज शाही, बर्नी तारीख यामिनी। इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी। ये क्वेश्चन शायद दो बार करा चुका हूं मैं, इससे पहले भी सॉल्व करवा चुका हूं सभी लोगों के लिए। Which is the correct answer? Comment करते चलेंगे सभी के सभी, which is the correct answer. बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर मैं इस क्वेश्चन पे चलूं, अल बरूनी ने तहकीकात हिंद, फिरदौसी ने शाहनामा, उतबी ने तारीख यामिनी ये वाला, और बर्नी ने तारीख फिरोज शाही। इसका मतलब हो गया है तीन और चार, तीन और चार गलत है। इट मीन्स कि D will be the correct answer, D is correct answer. D वाले सभी स्टूडेंट लोग करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खराज, जकात, खम्स और उश्र। ये क्वेश्चन सबसे पहले कौन आंसर कर रहा है ये देखना चाह रहा हूं मैं। How many of you guys, लो इसका हिंदी अनुवादित भी देख लो एक बार। खराज, जकात, खम्स एंड उश्र, which will be the correct answer. ये ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं आप लोगों को। खराज, खम्स, खराज, जकात, खम्स एंड उश्र, बहुत सुंदर। खराज, खराज किसको कहते हैं? खराज किसको कहा जाता है? एग्रीकल्चर पे टैक्स दिया जाने वाला, दैट इज कॉल्ड द भूमि पे जो टैक्स दिया जा रहा है उसे आप कहते हैं, ठीक है। लो खराज ए का थ्री, जकात मुस्लिम ढाई परसेंट देता है अपने स्टैटिक प्रॉपर्टी पे, ठीक है। खम्स लूटा हुआ माल पे, और उस्र, उस्र के बारे में कहा जाता है कि मुस्लिम किसानों के द्वारा दिए जाने वाले उस्र की भी एक वैरायटी है। अगर आपकी खेती, ध्यान से सुनिएगा सभी साथी लोग, अगर आपकी खेती नेचुरल तरीके से होता है, नेचुरल नेचुरल तरीके से होता है तो आप पे करते हैं टेन परसेंट। ध्यान दीजिएगा कितना परसेंट, टेन परसेंट। अगर आपका जो है वन बाई आप पे करते हैं कितना, टेन परसेंट। अगर आपका अननेचुरल तरीके से, कृत्रिम तरीके से, आर्टिफिशियल तरीके से आपने किया है तो एक बटा बीस का है, पांच परसेंट का कॉन्सेप्ट है ऐसा। पांच से दस और बीस का वेरिएशंस में है। आप इस तरह से याद रखिएगा, नेचुरल अगर है तो आपको देने पड़ेंगे बीस परसेंट शायद जहां तक है, और उसमें दस परसेंट। कुछ जगह पे एरिया वाइज भी वेरिएशन है, ऐसे हमने आप लोग को पढ़ा रखा है। डी इज करेक्ट आंसर इसका, D is correct answer. Next question, Muhammad bin Tughlaq created the Diwan Kohi. Everybody knows कि सर दीवाने कोही ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, टैक्सेस वसूलने के लिए। Department of agriculture primarily to किस चीज पे फोकस करता था ये विभाग? तो प्रत्यक्ष राज प्रबंधन और वित्तीय सहायता द्वारा बंजर भूमि को खेती में अंतर, अंतर्गत लाने के लिए, राज प्रवर्तित सिंचाई की शुरुआत करने के लिए, ए बी दोनों, या सिंचाई में सुधार और बेहतर फसलें उगाने के लिए। सिंचाई में सुधार और बेहतर क्रॉप्स जो है सुपीरियर क्रॉप्स को इंट्रोड्यूस करने के लिए D will be the correct answer. उस्र का पता चल गया ना सभी लोगों को? नेचुरल टेन परसेंट है। नहीं नहीं नहीं, एक्चुअली में जो नेचर के थ्रू है तो टैक्स ज़्यादा देना पड़ेगा। जैसे बारिश हो रही है आपका उश्र में, बारिश हुआ नेचुरल तरीके से, तो वो नेचर आपका घर से पैसा नहीं लगा, तब उस कंडीशन में आप बीस परसेंट देते हैं। और अगर आपका कृत्रिम तरीका है तब उस कंडीशन में दस परसेंट आपको उस पर जो है अनाज पे टैक्स देना पड़ता था। कई जगह पे दो तरह के, एक पांच और दस का है और एक जगह पे दस और बीस परसेंट का है, ऐसा भी बोलते हैं। Ghiyasuddin Tughlaq attempted to improve agriculture production by भू राजस्व के निर्धारण की भूमि की माप की प्रणाली को समाप्त करना, किसानों को बंजर भूमि को जोतने के लिए प्रोत्साहित करना, भू राजस्व की वसूली के लिए दमनकारी तरीकों को छोड़ना, उपरोक्त में से सभी। आपका D will be the correct answer. आपका ए विल बी द, मतलब D will be the easily answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन याद रखिएगा, मोहम्मद बिन तुगलक से और अलाउद्दीन खिलजी से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस पूछेगा आपके पेपर में वो क्वेश्चंस आपका टफ होगा और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होंगे। चलिए, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा कृषि व्यवस्था में किए गए परिवर्तनों में से एक नहीं था, नहीं था, ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को सॉल्व करवा चुका हूं। Which will be the correct answer. तो याद रखिएगा, प्राकृतिक आपदाओं के कारण फसलों की क्षति की परवाह किए बिना बढ़ा हुआ वसूली वसूला जाना, ऐसा नहीं था। ये वाला आपका अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आंसर हो जाएगा। बाकी सभी पॉइंट्स, राजस्व के राज का हिस्सा बढ़ाकर उपज का आधा कर दिया गया, दैट इज कॉल्ड द खराज। ध्यान दीजिएगा, भूमि का पुनर्मूल्यांकन किया गया और नए अनुदान दिए गए, बिल्कुल सही। उसने पिछले सुल्तानों द्वारा किए गए अधिकांश छोटे इक्ता को रद्द कर दिया, अब बड़े इक्ता की बात करना शुरू किया। That is the A is correct answer according to the questions. Next है, हु वर द मुनियंस। मुनियंस कौन होते थे? ये ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं कि मुनियंस किसे कहा जाता था, मुनियन कौन होते थे बच्चे? फास्ट कमेंट करके बताइए जरा, हु वर द मुनियंस। थोड़ा सा फास्ट कमेंट करते चलेंगे।
सभी लोग fast. Who were the Munians? Munian कौन होते थे? They were revenue officer, they were bodyguard of the king, they were the head of the market control organization, they were the secret police service who used to give report about the rates and working of the markets. Right answer will be the secret police होते थे सर मुनियंस, जो लोगों पर नजर रखते थे, उनकी गतिविधियों पर नजर रखते थे। That is the D will be the correct answer. Next question, to curb hoarding and black marketing Alauddin Khilji ordered that. ध्यान दीजिएगा, जमाखोरी और काला बाजारी पर अंकुश लगाने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने ये आदेश दिए थे। कौन से आदेश? फास्ट कमेंट करते चलिए सभी लोग। Which will be the correct answer? Which will be the correct answer? भू राजस्व वस्तु के रूप में वसूल किया जाना चाहिए, ठीक है। काश्तकारों को कटी हुई फसल खेत पर ही बेचनी चाहिए, ये भी ठीक है। व्यापारियों को सभी वस्तुएं खुले में बेचनी चाहिए, ये भी सही है। और उपरोक्त में से सभी, D will be the correct answer. इस तरह का जब क्वेश्चन आपको ऑप्शंस ऑलमोस्ट लगे कि ये होना चाहिए, प्रेजेंट से कनेक्ट करके देखना कि उसमें करप्शंस नहीं दिखने चाहिए, तो आंसर आपका हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव इस तरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following changes in iqtadari system was not introduced by the Firoz Shah Tughlaq. Questions को ध्यान से पढ़िएगा। इक्तेदारी प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन फिरोज शाह तुगलक द्वारा नहीं किया गया है? फिरोज शाह तुगलक ने नहीं किया है, ठीक है। इस क्वेश्चन को अगर हम देखें, He restored the system of payment salary to the soldiers by land assignments now called the wazaf. Wazaf, ठीक है, नहीं पूछा है इसमें, क्या पूछ रहा है? नहीं वाला ऑप्शन। वजफदार इस तरह के असाइनमेंट के धारक इक्तेदारों का एक और समूह था, यह भी करेक्ट है। The system of sub assignment of land मुक्तिस to the soldier was also started. मुक्तियों द्वारा अपने सैनिक को भूमि उप स्थानांतरित करने की प्रणाली भी शुरू की गई थी, यह भी करेक्ट है। उन्होंने कार्यों के गैर स्थानांतरण को कठोरता से लागू किया, नहीं, ऐसा नहीं है। ये आपका जो है D according to the question, D will be the correct answer. D आपका आंसर हो जाएगा, डी वाले सभी लोग करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चंस के लेवल आप लोग देख रहे हैं, थोड़ा सा स्टैंडर्ड काफी है और इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके पेपर में और पूछे जा चुके हैं, पूछे जा भी सकते हैं, कुछ नए नए क्वेश्चंस भी देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा दौलताबाद को पूंजी स्थानांतरण दीर्घकालीन लाभ नहीं था? क्या पूछ रहा है भाई? Which of the following was not one of the long term benefits of the transfer of capital by the Muhammad bin Tughlaq to the Daulatabad? Everybody knows कि सर ये दौलताबाद जो ट्रांसफर करने की बात हुई थी 1327 से 28 के बीच में, ये कैपिटल उठा के ले गया था, अच्छा ठीक है, इसने सल्तनत का प्रायद्वीप का बेहतर नियंत्रण हो गया। इसने संचार में सुधार करके उत्तर और दक्षिण भारत को एक साथ लाने में मदद की। इसने परिणाम परि, परिणाम स्वरूप उत्तर और दक्षिण भारत के बीच सांस्कृतिक संपर्क की एक नई प्रक्रिया शुरू की, या इसने राजनीतिक गुरुत्व गुरुत्व का केंद्र उत्तर से दक्षिण की ओर स्थानांतरित कर दिया। Which will be the correct answer according to the question? तो याद रखिएगा कि it shifted the centre of political gravity from the north to the south, not one of the long term benefits. ये इसका बेनिफिट्स नहीं हुआ, इसको साउथ की तरफ कैपिटल स्थानांतरित करने का कोई बेनिफिट्स नहीं दिखता है। That is the D is correct answer. According to the question D will be the correct answer. Next question, Delhi के कुछ सुल्तानों को मंदिर तोड़ने वाले और मूर्ति तोड़ने वाले के रूप में प्रसिद्धि मिली, उसके मूर्ति भंजन का मुख्य उद्देश्य क्या था? ये क्वेश्चन सब लोग आसानी से कर पाएंगे, इजिली, एवरीबॉडी। क्या रहा होगा मेन उद्देश्य? एवरीबॉडी नोस कि मूर्ति तोड़ना, वहां से ज्वेलरी उठा के लाना, लूटना ही मेन मकसद हो सकता है। तो देखते हैं कि to loot the fabulous wealth of the temple since Islam did not favour images. ऐसा कुछ नहीं है कि इस तरह का चीजें हैं, आप डायरेक्टली आंसर कर सकते हो to loot the fabulous wealth of the temples, A will be the correct answer. कभी कभी ना ज्यादा थिंकिंग करना ना वो गलत साबित करा देता है, तो कभी कभी ज्यादा सोचना नहीं चाहिए। हाँ, डायरेक्ट आंसर, डायरेक्ट सोचने की कोशिश करो और वो आंसर आपको इजीली मिल जाएगा। Next question thirty number, the term iqta का शब्द का मतलब क्या होता है? What is the meaning of the iqta? What the meaning of iqta? Iqta का क्या मतलब होता है? कमेंट करते चलेंगे सभी लोग। What do you mean by the iqta? Iqta का मतलब क्या होता है? एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रांट और फीफ, एक प्रशासनिक अनुदान या जागीर। आज ठीक किया नहीं तो बाकी बार ये थीप कर देता था, चोर हो जाता था। ठीक है, आज सही है ऑप्शन। एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रांट और fief, revenue assignment of the particular area in lieu of cash salary, ये आंसर होना चाहिए आपका। That is the B will be the correct answer, B will be the correct answer. Next question, Alauddin Khilji द्वारा शुरू की गई बाजार नियंत्रण प्रणाली की देखभाल और विनियम विनियमन के लिए प्रशासनिक व्यवस्था किसके दायरे में था? दीवाने रियासत, दीवाने रिसालत, दीवाने इंशा, दीवाने अर्ज। एवरीबॉडी नोस, सभी डिपार्टमेंट को आप लोग अच्छे से पढ़ पढ़ चुके हैं, अच्छे से जानते हो क्या किसके दायरे में आता था प्रशासनिक व्यवस्था। सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलिएगा।
सभी लोग फास्ट, एक बार सभी लोग एक बार क्लास को लाइक शेयर कर दें, सभी के सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करते चलें अपने अपने सोशल मीडिया पे सभी लोग। Which is the correct answer? The administrative setup. आज थोड़ा सा ऐसा हुआ कि क्लास बहुत तेजी से क्वेश्चंस को हम लोगों ने खींचा है। That is the Diwan Riyasat will be the correct answer. A वाले सभी करेक्ट है। बी क्यों भाई आदित्य, बी क्यों? ए इज करेक्ट आंसर है। डी क्यों? दीवाने अर्ज इज द मिलिट्री, दीवाने इंशा आपके कोरस्पॉन्डेंस और आपके फॉरेन को देख रहा है। दीवाने रिसालत, रिसालत किसको देख रहा है भाई? वेलकम वाला चीज पे है, या आप कह सकते हो कि काजी उज गुजात वाला भी काम में आता है वो। दीवाने रियासत will be the correct answer. Next question, Alauddin theory kingship was the based on the concept that, kingship कैसा होगा? अलाउद्दीन खिलजी का राजस्व का सिद्धांत इस अवधारणा पर टिकी हुई है। किस पे टिकी हुई है? राजा कोई रिश्तेदारी नहीं जानता, एक शासक के रूप में वह स्वयं एक कानून था, राज की भलाई और जनता की भलाई सर्वोच्च आदर्श है, या उपरोक्त में से सभी। Which will be the correct answer? Which will be the correct answer? Fast comment करते चलेंगे। Kingship knows no kinship correct है। एक शासक के रूप में वो स्वयं एक कानून था, ये भी करेक्ट है। भलाई और जनता की भलाई से सर्वोच्च, उपरोक्त में से सभी। D will be the correct answer. कुछ क्वेश्चंस आज ऐसे होंगे जो आपने पहली बार देखा होगा और काफी सुंदर क्वेश्चंस देखने को मिला होगा आप लोगों को। Next question, a Persian historian of the Sultanate period who accompanied Alauddin Khilji on his expedition Chittor. याद कीजिए, इसका नाम बाद में बदलकर खिजराबाद रख दिया गया, खिजराबाद। वो चित्तौड़ भी साथ में थे और रणथंभौर भी साथ में थे। Who was the scholar of that time? Scholar कौन थे या कौन से व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं? जियाउद्दीन बर्नी, शमसे सिराज अफीफ, अमीर खुसरो या Minhajus Siraj? Which is the correct answer? Minhajus Siraj तो पहले इल्तुतमिश के समय में हुआ, आ, उसके बाद शमसे सिराज ये हुआ किसके समय में? That is the Firoz Shah Tughlaq के समय में, अलाउद्दीन मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। तो ये कोई भी नहीं होगा। Answer would be the C, Amir Khusro will be the correct answer. Clear है? Amir Khusro will be the correct answer. Next question, the largest standing army directly paid by the state was created by. राज्य द्वारा सीधे भुगतान की जाने वाली सबसे बड़ी अस्थायी सेना किसके द्वारा बनाई गई थी? बहुत सुंदर, डायरेक्टली पेड सैलरी इन कैश। ये सबसे बड़ा सेना किसके पास था, ये मैंने आपको बता दी। सर फर्स्ट पेपर भी आप कंप्लीट करेंगे, आंचल द्विवेदी। नहीं बेटा, मैं फर्स्ट पेपर नहीं, फर्स्ट पेपर मेरे साथ बहुत सारे टीचर हैं जो आपको फर्स्ट पेपर पढ़ाते हैं। आईसीटी अलग पढ़ाया जाता है, टीचिंग एप्टीट्यूड अलग पढ़ाया जाता है, आपका रीजनिंग लॉजिकल एप्टीट्यूड अलग पढ़ाया जाता है, सबके अलग अलग फैकल्टीज़ हैं हमारे साथ। वो आप मेगा पैक में बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो अक्सर पूछते रहते हैं सर मेगा पैक में कैसे ज्वाइन करें, तो मेगा पैक के लिए मैंने आप सभी को ये कोड दिया है, आप लोग खुद ही ज्वाइन कर सकते हैं डायरेक्टली, किसी की ज़रूरत नहीं है। वाई छः सौ अट्ठाईस कोड का इस्तेमाल करो, डायरेक्टली आप मेरे लीग में इंटर कर जाओ डायरेक्टली, कोई भी प्रॉब्लम होगा वो मैं देखूंगा आप सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा that is called the C. C वाले सभी स्टूडेंट करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद 35 number question, the sultan who first formulated famine code to provide relief to the famine affected people was. वो सुल्तान जिसने सबसे पहले अकाल प्रभावित लोगों को राहत देने के लिए अकाल संहिता बनाई थी। Firoz Shah Tughlaq, Muhammad bin Tughlaq, Alauddin Khilji and Balban. Which will be the correct answer? क्या आपका आंसर हो जाएगा? जल्दी से फास्ट कमेंट करके बताइए which will be the correct answer. सभी लोग फास्ट कमेंट करते चलेंगे। ओके ओके, आप मेरे से शिकायत कर सकते हैं, डोंट वरी। चलिए, कह रहे हैं कि सर आप एक अलाउद्दीन खिलजी का थ्योरी क्लासेस करा दें। अनुराग, ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ, एक बार आप जाके देखना मेरा थ्योरी वाला पोर्शन ऑलरेडी मैंने पढ़ा चुका हूँ मैं। इसका जो राइट आंसर होगा मोहम्मद बिन तुगलक। ये अलाउद्दीन खिलजी का एक थ्योरी पार्ट किया मैंने, पूरी की पूरी थ्योरी पार्ट एप्लीकेशंस पे करा दिया है। यहाँ पे भी आप लोगों के लिए मैंने, आप एक बार जाके सर्च करना पुरानी मेरी वीडियोस में आपको अलाउद्दीन खिलजी बहुत अच्छे से पढ़ाया गया, वो कवर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट पे आपको ये दिख रहा होगा, ठीक है, ठीक है, चलिए इसके लिए आपको बेसिकली मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि ये सभी स्टूडेंट लोग, आप सभी लोग ये कोड का इस्तेमाल कर लो। उसके अलावा चलते हैं, थोड़ा सा मैं कोर्स के बारे में आप लोग को बता दूं एक बार। और adda247 इस तरह से सर्च करके आप डायरेक्टली इस, इस पर आ जाते हैं, इस पेज पे। इस पेज पे आने के बाद जब यहाँ पे सर्च करते हैं ना तो आपको यहाँ पे यूजीसी दिख जाता है। यूजीसी हिस्ट्री वाले में अगर चलते हैं तो आपको मिल जाएंगे इस तरह के बैचेस, ठीक है। चाहे वो हिस्ट्री मेगा पैक हो या हिस्ट्री, अगर किसी के पास कम पैसे हैं, वो चाहता है कि हिस्ट्री बैच में पढ़ सके, बाकी पेपर अपने से अगर पेपर वन पढ़ पाएँ तो उनके लिए बेस्ट, बेस्ट है कि पेपर वन पढ़ सकते हो। वाई छः सौ अट्ठाईस आप इस कोड का इस्तेमाल कर लिया, अप्लाई कर दिए हम लोग, ये आपको फ़ी पड़ जाता है इस कोड पे। वाई छः सौ अट्ठाईस कोड ज़रूर याद रखना, इस कोड के थ्रू आप इस कोर्स में इनरोलमेंट ले सकते हैं। तो आज की सेशन मैं यहीं पे स्थगित कर रहा हूँ। Thank you all of you, thank you so much guys. एक बार क्लास को सभी लोग शेयर कर दें अपने अपने सोशल मीडिया पे भी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास जो होगा आप लोगों के लिए वो थोड़ा सा सूफीज़म और भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you all of you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत साथियों।